क्लियर। यहाँ से क्या कर लेंगे हम लोग, साइन को कॉमन ले लेंगे तो यहाँ बच जाएगा ए वन और यहाँ बच जाएगा ए टू कॉस फाई। यहाँ से कॉमन हमने क्या ले लिया, साइन ओमेगा टी, और इधर क्या बच गया, A two this one cos omega t into sine phi, ठीक है। सो इसमें हम एक और काम क्या कर सकते हैं, इसको अरेंज कर लेते हैं। अरेंज कैसे करना है इसको जरा ध्यान दीजिएगा। A one plus A two cos phi, ये हो जाएगा साइन ओमेगा टी। यहाँ पर अरेंजिंग ये करना है, चूंकि ये सभी मल्टीप्लिकेशन में है तो ए टू को हम साइन फाई के साथ लिख लेते हैं, यानी कि यहाँ पर ये जो टर्म हम लिखना चाह रहे हैं, this one is the cos omega t into A two और साइन फाई, ठीक है। देखिए हमने यहाँ तक क्या किया है, सबसे पहले ये जो वेव है y one plus y two, इसको हमने ऐड किया, ठीक है। वाई वन का जो इक्वेशन है that is the A one sine omega t, और वाई टू का जो इक्वेशन है वो A two sine omega t plus phi. After adding this one you can split this according to the this formula sine A plus B. इसका फार्मूला क्या होता है, sine A cos B plus sine B cos A. Clear. तो इसको जब हम लोग तोड़ेंगे तो थोड़ा सा यहाँ पर एडजस्टमेंट करना है कि ए टू को आप किसके साथ रखेंगे, साइन के साथ, और यहाँ पर क्या करना है, साइन ओमेगा टी को क्या कर देना है, बाहर कर लेना है। क्लियर। अब हम ये जो टर्म है इसको, इसको मान लेते हैं, इसको क्या मान लेते हैं, ए कॉस डेल्टा मान लेते हैं। क्लियर। और ये वाला जो टर्म है ए टू साइन फाई, इसको हम ए साइन डेल्टा मान लेते हैं। इसको सपोज कर लिए, क्या हमने सपोज कर लिया कि A one plus A two cos phi equal to A cos delta, और दूसरे ए टू साइन फाई को हमने सपोज कर लिया ए साइन डेल्टा। क्लियर। इसको हम इक्वेशन का नाम दे देंगे, ठीक है। हमने ऊपर इक्वेशन वन और टू माना है, ठीक है। तो यहाँ पर इक्वेशन हो जाएगा इसको पहले इसको मान लेते हैं, ये इक्वेशन हो गया three and this is the equation number four and equation number five. Clear. अब अगर हम इन सबको इसमें पुट कर दें, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, देयरफॉर, ठीक है, देयरफॉर y equal to ये वैल्यू जब यहाँ पुट हो जाएगा तो इक्वेशन बन जाएगा A cos delta into sine omega t plus, plus ये cos omega t into A sine delta. फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, हमने क्या बोला कि हमने इस टर्म को इससे रिप्लेस कर दिया और इस वाले टर्म को इससे रिप्लेस कर दिया। तो ये, ये जो इक्वेशन है यहाँ, ये जो हमारा रिजल्टेंट लाइट वेव का इक्वेशन आ रहा है वो क्या बन जाएगा, इस टाइप का कुछ बन जाएगा, A cos delta into sine omega t plus cos omega t into A sine delta. Clear. अगर आप यहाँ से ए कॉमन ले लें और इससे भी ए कॉमन ले लें, तो जब ए कॉमन आ जाएगा तो देखिए अंदर क्या टर्म बच जाता है, अंदर टर्म बचेगा cos delta into sine omega t plus यहाँ पर बच जाएगा आपका cos omega t into sine delta. Clear. अब यहाँ पर देख सकते हैं, अगर एक को साइन के टर्म में इसको अच्छे से लिख लीजिए, ठीक है, sine omega t into cos delta, और इसको हम लोग लिख लेते हैं cos omega t into sine delta. तो ये ए और ये बी हो गया, तो sine A into sine B plus cos A into sine B, ठीक है। फिर से ये जो रिलेशन आ गया, ठीक है, ये रिलेशन यहाँ पर, यहाँ पर sine A into cos B का बात plus cos A into sine B, तो ये जो रिलेशन है वो हमको क्या दे देगा, ये रिलेशन आपको पता है, ये रिलेशन दे देगा sine A plus B. Clear. यानी कि कुल मिलाकर के ये वाला जो टर्म है ये भी क्या आ जाएगा, ए साइन और omega t plus delta sine B. So ये जो इक्वेशन आया y, this equation is the Equation of displacement of the resultant light wave, यानी कि आफ्टर सुपरपोजिशन दो वेव, ठीक है, यहाँ पर आपने दो वेव को मिक्स किया है, ठीक है, y one plus y two, तो इन दोनों को जब मिक्स किया हमने तो ये नया रिजल्टेंट वेव बना। ये नया रिजल्टेंट वेव का जो इक्वेशन हमारे पास आया वो क्या है, A sine omega t plus delta. इस इक्वेशन में ए जो है, ठीक है, यहाँ पर ए क्या चीज है, ए हो जाएगा आपका amplitude, amplitude of resultant light wave, ठीक है, और ये जो डेल्टा है this is the phase difference, ठीक है, this one delta is the phase difference, clear, phase difference, phase difference किसका, रिजल्टेंट वेव का है, ठीक है। सो इस।